साथियों, आप सभी के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग कुछ ऐसे व्यक्तित्व के बारे में चर्चा करेंगे, ऐसे व्यक्तियों के बारे में चर्चा करेंगे जो नवंबर 2022 में जो है विभिन्न वजहों से चर्चा में थे और ये आपके जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से और करंट अफेयर दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं नाद प्रभु केम्पेगौड़ा के बारे में। तो देखिए, नवंबर 2022 में प्रधानमंत्री ने बेंगलुरु में नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया वहाँ के एक एयरपोर्ट के बाहर। यह यदि इनके बारे में बात करें नाद प्रभु केम्पेगौड़ा के बारे में, तो वह सोलहवीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य में एक सामंत सरदार थे। उन्हें बेंगलुरु के संस्थापक के रूप में श्रेय दिया जाता है। वह मोराशु गोंडा के वंशज थे। उन्हें अपने समय में समय के सबसे शिक्षित और सफल सामंत शासकों में से एक माना जाता है। उन्हें पेयजल और कृषि संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए नगर में लगभग एक हज़ार झीलों का विकास कराने के लिए भी जाना जाता है। उन्होंने पंद्रह में बेंगलोर किले का और शहर का निर्माण करवाया था। उन्हें बंदी देवारू के दौरान अविवाहित महिलाओं के बाएं हाथ की दो बाएं हाथ की अंतिम दो उंगलियों को काटने की प्रथा को प्रतिबंधित करने का ही श्रेय भी दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, बंदी देवारू जो ये प्रथा थी किससे संबंधित और कहाँ पे थी? कर्नाटक में विस्तारित थी। इनके यदि गुण गुणों की बात करें तो उन्होंने शहरी प्रशासन के लगभग हर क्षेत्र में एक उत्कृष्ट उदाहरण स्थापित किया, जैसे शहर का निर्माण, पानी और सड़कों जैसे बुनियादी सुविधाएं सुविधाएं सुनिश्चित करना, व्यापार और आर्थिक गतिविधियों को सुविधाजनक बनाना, सौंदर्यात्मक कार्य, संधारणता पर ध्यान केंद्रित करना इत्यादि। इसके अतिरिक्त उन्हें बंदी देवारू नामक सामाजिक प्रथा को समाप्त करने का श्रेय भी दिया जाता है। ये कुप्रथा ही कहेंगे इसे। दूसरा, लचित बोरफुकन के बारे में बात करें तो लचित बोरफुकन की चार जयंती का समारोह जो है नवंबर 2022 में नई दिल्ली में शुरू हुआ। वह सत्रहवीं शताब्दी की अवधि के दौरान अहोम राजवंश, ये अहोम राजवंश कहाँ का रहा है? असम का रहा है। तो अहोम राजवंश के एक सेनापति थे। वह ब्रह्मपुत्र नदी पर सराई घाट के युद्ध, सराई घाट का युद्ध कब होता है, किस सन में, तो ध्यान रखिएगा 1671 में अहोम राज और मुगलों के मध्य में होता है। तो सराई घाट के युद्ध के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध रहे हैं। यहाँ उन्होंने 1671 ईस्वी में मुगलों को पराजित किया था। लचित को राजा चक्रध्वज सिंह ने बोरफुकन के रूप में नियुक्त किया था। बोरफुकन ध्यान रखिएगा एक पद था। बोरफुकन वस्तुतः एक ऐसे पद या दर्जे को व्यक्त करता है जिसके अंतर्गत कार्यकारी और न्यायिक दोनों शक्तियां आती हैं। तो ये फैक्ट महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। इनके व्यक्तित्व की बात करें या गुणों की, तो एक सैन्य प्रशासक के रूप में उन्होंने अत्यंत शक्तिशाली मुगलों के खिलाफ अहोम सेना का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया था। अब आगे बात करते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में। तो देखिए, फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म 1820 में होता है और मृत्यु इनकी 1910 में हुई थी।
भारत के राष्ट्रपति ने राष्ट्रपति ने नर्सिंग नर्सिंग पेशेवरों को वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार प्रदान किए हैं। ये पुरस्कार स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रदान किए जाते हैं। तो ध्यान रखिए कौन सा मंत्रालय देता है? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय। इनका उद्देश्य नर्सों और नर्सिंग पेशेवरों द्वारा समाज को प्रदान की जाने वाली सराहनीय सेवाओं के लिए सम्मानित करना है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद द लैम्प के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न पूछा गया है, याद रखिएगा। इनका योगदान देखें तो क्रीमिया युद्ध जो कि अठारह में होता है के दौरान उनके प्रयासों ने आधुनिक नर्सिंग के लिए मानक तय किए। उन्होंने सैन्य और नागरिक दोनों अस्पतालों में स्वच्छता की स्थिति में सुधार के लिए अभियान चलाया और इनको जो सम्मान दिए गए वो क्या है? 1907 में ऑर्डर ऑफ मेरिट प्राप्त करने वाली वो पहली महिला थी तथा उनकी जयंती अर्थात 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनके गुणों की बात करें तो इनमें परोपकार और करुणा के गुण दिखाई पड़ते हैं। बहुत छोटी आयु से फ्लोरेंस नाइटिंगेल परोपकार के कार्यों में सक्रिय थी। वह अपने परिवार की जमीन के पास के गाँव में बीमार और गरीब लोगों की सेवा करती थी। उन्होंने बीमारियों को रोकने और गरीबों और पीड़ितों के लिए सुरक्षित और करुणामय उपचार सुनिश्चित करने के लिए बिना थके अपना जीवन, पूरा जीवन समर्पित कर दिया। आगे बात करते हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में। तो अठारह सौ बानवे में Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति थे। वर्ष 2022 में ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में उनके चुने जाने की 130वीं वर्षगांठ मनाई गई। दादा भाई दौरा दादा भाई नौरोजी के बारे में अन्य कुछ तथ्यों के बारे में बात करें तो उन्होंने धन की निकासी का सिद्धांत प्रस्तुत किया था। उन्होंने भारत में ब्रिटिश साम्राज्यवाद की विस्तृत आर्थिक आलोचना की थी। वह बॉम्बे एसोसिएशन, जो कि अठारह सौ बावन, एटीन फिफ्टी टू में गठित किया गया था, के सक्रिय सदस्य थे। यह पश्चिमी भारत में राजनीतिक मुद्दों पर विचार करने वाला पहला संघ था। उन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ सड़सठ में की स्थापना की। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापकों में से एक थे, जिसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी और ये तीन बार इसके अध्यक्ष बने थे। आप फैक्ट में आप कमेंट बॉक्स बता सकते हैं कि वो तीन बार कब कब बने थे। इसके अतिरिक्त वे राष्ट्र गोफ्तार पत्रिका के संस्थापक संस्थापक संपादक थे। इनकी कृतियों में पॉवर्टी ऑफ इंडिया में poverty of India, poverty and British rule in India इत्यादि हैं। इनके गुणों की बात करें तो भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने के अग्रणी प्रयासों के कारण उन्हें भारतीय आर्थिक वैचारिकता के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। वह भारत में ब्रिटिश शासन के आर्थिक परिणामों के लिए अपनी प्रतिकूल राय के लिए भी जाने जाते हैं। वह जातिगत बंधनों में विश्वास नहीं करते थे और महिलाओं की शिक्षा के समर्थक थे। वह पुरुषों और महिलाओं के लिए समान कानूनों के पक्षधर थे। उदा देवी के बारे में बात करें तो 16 नवंबर 2022 को उत्तर प्रदेश में कई स्थानों पर उदा देवी के शहादत की स्मृति में कार्यक्रम आयोजित किए गए। Uda Devi British East India Company के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल हुई थी और वह एक दलित स्वतंत्रता सेनानी थी। उनका जन्म संयुक्त प्रांत की अवध रियासत के एक छोटे से गाँव में हुआ था। वह अवध की बेगम हजरत महल के शाही रक्षक दल का हिस्सा थी। वह लखनऊ में हुए युद्ध में अपने साहसिक संघर्ष के लिए प्रसिद्ध रही हैं। इसे सिकंदर बाग का युद्ध भी कहा जाता है। इनके गुणों की बात करें तो उन्होंने इस युद्ध में एक अग्रिम पंक्ति की योद्धा के रूप में भाग लिया। उन्होंने अपने कमान के तहत एक प्रभावशाली और निपुण महिला बटालियन का नेतृत्व किया। युद्ध में अपने पति और सेना के सिपाही मक्का पासी की मौत के बाद उन्होंने बहादुरी और निडरता से लड़ाई लड़ी थी। आगे बात करते हैं बिरसा मुंडा के बारे में, जिन्हें भगवान बिरसा मुंडा या धरती धरती आबा भी कहते हैं। इनका जन्म छोटा नागपुर पठार, जो कि वर्तमान में झारखंड में है, क्षेत्र की मुंडा जनजाति में हुआ था। इनके जन्मदिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है। जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह नवंबर को। ध्यान रखिएगा, पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। इन्होंने अंग्रेजों और जमींदारों द्वारा स्थानीय जनजातियों के शोषण के विरुद्ध संघर्ष किया था। इन्हें ब्रिटिश लोगों और जमींदारों को दिकू या बाहरी लोग कहा जाता था। उन्होंने आदिवासी लोगों के धर्मांतरण को रोकने के लिए बिरसाइत नामक एक संप्रदाय की शुरुआत की थी। उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध आदिवासी समुदाय को एकजुट करते हुए मिंडा, मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किया। मुंडा विद्रोह आपका अठारह सौ निन्यानवे से 1900 के मध्य में चलता है। इन्होंने स्थानीय अधिकारियों द्वारा जनजातियों के शोषण के विरुद्ध उलगुलान नामक आंदोलन शुरू किया था। इसे ही मुंडा आंदोलन भी कहते हैं, मुंडा विद्रोह भी कहते हैं। इस आंदोलन ने अट्ठारह उन्नीस सौ आठ के छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट में मदद की। साथ ही इसने जनजातीय खुट, खुटकटी अधिकारों को मान्यता दी और बेत बेगारी पर भी प्रतिबंध लगाए। इनके गुणों की बात करें तो वह एक दूरदर्शी व्यक्ति थे। उन्होंने अपने, जिन्होंने अपने समुदाय की मुक्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वह एक भारतीय आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने अंग्रेजों और शक्तिशाली जमींदारों के खिलाफ अपनी जन, जनजाति के लोगों के विद्रोह का नेतृत्व करके असाधारण साहस दिखाया। आगे बात करते हैं जीवत राम भगवान दास कृपलानी के बारे में, जिन्हें आचार्य कृपलानी के नाम से हम लोग जानते हैं। इनका जन्म अठारह सौ अट्ठासी में और मृत्यु अठारह सौ बानवे में होता, उन्नीस सौ बानवे में होता है। सॉरी, अठारह सौ अट्ठासी में जन्म होता है और उन्नीस सौ बयासी में मृत्यु होती है। प्रधानमंत्री ने आचार्य कृपलानी को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस वजह से नवंबर 2022 में चर्चा में थे। आचार्य कृपलानी के बारे में बात करें तो वह गांधी जी के करीबी सहयोगी थे। उन्होंने असहयोग आंदोलन, नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था। इनके महत्वपूर्ण योगदान की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में वे कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। यहाँ एक फैक्ट आप जरूर याद रखिएगा कि ये जो मेरठ में कांग्रेस अधिवेशन होता है तेईस नवंबर उन्नीस सौ छियालीस, तो तेईस नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को ये अध्यक्ष चुने जाते हैं। और स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य कृपलानी ही थे, परंतु नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में इस्तीफा देते हैं और राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बनते हैं। ये फैक्ट याद रखना आपको। इसके अतिरिक्त वह किसान मजदूर प्रजा पार्टी के संस्थापकों में से एक थे। तो किसान मजदूर प्रजा पार्टी की स्थापना कब होती है? 1951 में हुई थी। वह Gandhi his life and thought 1970 में किताब आती सहित कई पुस्तकों के लेखक थे। इनके गुणों की बात करें तो एक निडर सेनानी के रूप में उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। 1970 के दशक के दौरान वे विनोबा भावे के साथ पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण गतिविधियों में भी सक्रिय थे। अब बात करते हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन के बारे में। 1921 में पैदा होते हैं और 2012 में इनकी मृत्यु हो जाती है।
प्रत्येक वर्ष विश्व दुग्ध दिवस जो है वो 26 नवंबर को मनाया जाता है, तो इस वजह से चर्चा में थे। देश ने डॉक्टर वर्गीज कुरियन की 101वीं जयंती मनाई नवंबर 2022 में, 26 नवंबर को। इनका जन्म केरल में हुआ था। वह एक इंजीनियर और उद्यमी थे। उन्हें भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। श्वेत क्रांति ने किसान सहकारी समितियों की एक प्रणाली के माध्यम से देश को डेयरी उत्पादों के आयातक से दुनिया के सबसे बड़े दुग्ध उत्पादक में बदल दिया। वह अमूल संस्था के अध्यक्ष और संस्थापक थे। वह राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड एनडीडीबी के भी अध्यक्ष थे। उन्हें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, विश्व खाद्य पुरस्कार, पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण जैसे कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। इनके गुणों की बात करें तो उनके प्रयासों और दूरदृष्टि ने अकेले ही गुजरात में लाखों परिवारों के लिए सहकारिता की परंपरा को पुनर्जीवित किया और उन्हें आने वाली पीढ़ियों के लिए आजीविका का स्थायी स्रोत प्रदान किया। आगे बात करते हैं इला भट्ट जी के बारे में, तो जिनका जन्म 1933 में हुआ था और मृत्यु 2022 में, नवंबर 2022 में इनकी मृत्यु हुई। तो महिला सशक्तिकरण से जुड़ी प्रमुख कार्यकर्ता इला भट्ट का नवंबर 2022 में निधन हो गया। इनकी उपलब्धियों की बात करें तो भारत में स्वनियोजित महिला संघ सेवा की स्थापना इन्होंने की थी। यह संगठन महिलाओं के लिए काम करने वाली सबसे बड़ी सहकारी समितियों में से एक है। महिलाओं को सूक्ष्म ऋण प्रदान करने के लिए सहकारी बैंकों की स्थापना की थी। सूक्ष्म वित्त संगठनों के वैश्विक नेटवर्क वीमेंस वर्ल्ड बैंकिंग की सह स्थापना की थी। इसके अतिरिक्त वह एल्डर्स नामक विश्व के नेताओं के एक समूह का हिस्सा थी। एल्डर्स की स्थापना मानवाधिकारों और शांति को बढ़ावा देने के लिए नेल्सन मंडेला ने की थी। वह पद्म भूषण, रमन मैग्सेसे पुरस्कार, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार और सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित हुई थी। इनके गुणों की बात करें तो वह बाल विवाह के मुद्दे सहित महिलाओं और लड़कियों के लिए समानता से जुड़ी विभिन्न पहलुओं में सक्रिय रूप से शामिल थी। वह अनौपचारिक क्षेत्र के लिए एक दूरदृष्टि रखती थी। उन्होंने अनौपचारिक मतलब अनऑर्गेनाइज सेक्टर श्रमिकों में के काम को महत्व और वैधता देने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।